हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, लंबे समय से आपकी डिमांड आ रही थी कि भगवान श्री गणपति का संकट नाशन विशेष स्तोत्र आपको बताया जाए, समझाया जाए। ये इतना शानदार स्तोत्र है, जितना कहें उतना कम। नारद जी की वाणी से ये स्तोत्र प्रारंभ होता है। नारद उवाच, नारद जी ने कहा। अब देखो, जब आप नीचे इसको पढ़ते जाएंगे कितना शानदार लिखा आता है। विद्यार्थी लभते विद्याम, धनार्थी लभते धनम, मोक्षार्थी लभते गतिम, पुत्रार्थी लभते पुत्रान। क्या बात है कि अगर कोई स्टूडेंट, कोई छात्र इस स्तोत्र को प्रतिदिन पढ़ता है, उसे विद्या की प्राप्ति होती है। धन की चाह में, अच्छी जॉब की चाह में, अच्छे व्यापार के लिए अगर कोई इस स्तोत्र को प्रतिदिन पढ़ता है, उसे अच्छे व्यापार या अच्छी जॉब की प्राप्ति होती है। जिन्हें पुत्र की चाह हो, संतान की चाह हो, उन्हें संतान की इच्छा भगवान श्री गणपति से उनकी इच्छा पूर्ण होती है। जिन्हें मोक्ष की चाह हो, सदगति की चाह हो, उन्हें भगवान की कृपा से मोक्ष और सदगति की प्राप्ति होती है। इतना ये दिव्यतम स्तोत्र अपने आप में माना जाता है। ये स्तोत्र आपकी सेवा में प्रस्तुत है। इस स्तोत्र को आप प्रतिदिन पढ़ें। और वैसे तो अगर ये स्तोत्र सवा तीन महीने प्रतिदिन पांच बार या ग्यारह बार पढ़ा जाए तो ये अमोघ लाभ की प्राप्ति कराता है। वास्तव में दर्शकों, लंबे समय से मेरा भी मन था कि ये स्तोत्र वॉइस ओवर के साथ आपको बताया जाए। जो लोग संस्कृत अच्छे से नहीं पढ़ सकते, हालांकि इस स्तोत्र में इतनी जटिल संस्कृत नहीं है, बहुत आसानी से आसान है। एक कम पढ़ा लिखा व्यक्ति, सामान्य हिंदी का जानकार व्यक्ति इस स्तोत्र को बहुत अच्छे से पढ़ सकता है। लेकिन एनी how, अगर किसी के सामने हिंदी की भी समस्या है या किसी भी प्रकार की कोई ऐसी समस्या है, इस स्तोत्र को प्रतिदिन आप सुने और इसका मेथड सुन लें कैसे करें। गणेश चतुर्थी या शुक्ल पक्ष की द्वितीया से इस स्तोत्र को आप प्रारंभ करें। अगर आपको लगता है कि हमें नहीं पता कि कब शुक्ल पक्ष की द्वितीया आती है, कब गणेश चतुर्थी आती है, चतुर्थी चाहे कृष्ण पक्ष की हो या शुक्ल पक्ष की हो, आप प्रारंभ कर सकते हैं। आपका बच्चा पढ़े, स्टूडेंट पढ़े, विद्यार्थी पढ़े, जिन कन्याओं का या लड़कों का विवाह समय से नहीं हो रहा है वो पढ़ें, व्यापारी पढ़ें व्यापार के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, हर चीज़ के लिए, all in all, all in one, हर चीज़ के लिए ये स्तोत्र है, कोई भी इसे पढ़े। दूसरी बात, इस स्तोत्र में आपको नहीं पता लगा चतुर्थी का या उसका कब का है, तो आप इस स्तोत्र को बुधवार से प्रारंभ करें। किसी भी बुधवार प्रातःकाल गणेश जी के मंदिर जाएं, जहाँ गणेश मंदिर होता है या शिव परिवार होता है, वहाँ गणेश जी होते हैं, वहाँ जाएं, हरी हरी दुर्वा ले जाएं, इक्यावन या एक सौ आठ दुर्वा ले जाएं, दो या पांच मोदक लड्डू ले जाएं, देसी घी का दीप ले जाएं और थोड़ी सी हल्दी या रोली घोल करके ले जाएं। मंदिर जाएं, लंबोदर भगवान श्री गणपति को विघ्नों के विनाशक को प्रणाम करें और उनके समकक्ष दीप जलाएं, धूप दीप अर्पण करें, तिलक लगावें, तिलक काढ़ें और लड्डू चढ़ाएं, भोग लगाएं कि भगवान श्री गणपति गजानन आपके लिए ये प्रस्तुत है, आप इसे स्वीकार करें। और आज से मैं आपकी साधना प्रारंभ कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मुझे ऐसी शक्ति दें, ऐसा आशीर्वाद दें कि मैं कभी भी आलस्य मेरे मन में ना आए। आपका आशीर्वाद सदैव मेरे अंग संग रहे और मैं जीवन में आपकी कृपा से फलूं फूलूं, या जो भी मेरा मनोरथ है, मेरी जो भी आकांक्षाएं हैं, वो आपकी कृपा से पूर्ण हो जाए। ऐसे विनीत भाव के साथ आप भगवान श्री गणपति से अपने मन की बात कहें। उसके बाद आपके पास दुर्वा है, जो आप दुर्वा घास ग्रास अगर नहीं मिले तो कोई बात नहीं है, अगर मिल जाए तो अच्छी बात है। एक सौ आठ दुर्वा तीन वाली होती है ना, तीन पंखुड़ी निकली होती है जिसमें, वो वाली ले जाएं और एक एक करके गणपति को चढ़ाएं। गणेश जी के एक सौ आठ नाम बोल करके चढ़ा दें, अति उत्तम। नहीं तो श्री गणेशाय नमः मनी मन एक, श्री गणेशाय नमः दो, श्री गणेशाय नमः तीन, एक सौ आठ तक चढ़ाते रहें या इक्यावन चढ़ाएं। ज़्यादा ना मिले तो इक्कीस तो कम से कम होनी चाहिए। और अगर लगता है लास्ट में दो चार बच गई हैं तो लास्ट राउंड पर सारी चढ़ा दें। उसके बाद अपने घर आ जाएं। हो सके एक बार स्तोत्र वहाँ बैठकर भी ये पढ़े, जो गणेश स्तोत्र है, जो अभी कुछ पलों के बाद आपको सुनने को भी मिलेगा, है ना। और यदि प्रतिदिन आप भगवान श्री गणपति को इसके बाद घर में इस स्तोत्र को एक या पाँच या ग्यारह बार पढ़ेंगे, अति उत्तम लाभ की प्राप्ति होगी। संकल्प कर लेना कि भगवान मैं तीन माह या जीवन भर या जैसे भी आपसे लगे, मैं आपके इस दिव्य स्तोत्र का पान करूंगा, पढ़ूंगा और मुझे आशीर्वाद देना। तो यदि प्रतिदिन नहीं तो हर बुधवार ग्यारह बार पढ़ लो और प्रतिदिन एक बार पढ़ लो। हर बुधवार गणपति को दुर्वा चढ़ा दीजिए, घर में ही चढ़ा दीजिए फिर, और बाद में वो दुर्वा किसी प्लांट वगैरह में या पीपल वीपल के नीचे रख के आ सकते हैं, कोई दोष नहीं है, कोई पाप नहीं है, ठीक है। और प्रतिदिन कुछ ना कुछ भोग लगा दें, बताशे लगा दें या दूध ही लगा दें, बाद में वो दूध पी सकते हैं, ठीक है। और प्रतिदिन हर गणेश जी को तिलक लगाएं, छोटी सी मेटल की मूर्ति घर में रख लें, देखें भैया बहुत चमत्कार होगा, आपके बहुत काम बनेंगे। आपसे मेरी प्रार्थना है इस प्रकार के स्तोत्र के लिए आप दूर दूर तक ये पहुंचाएं, सबको शेयर करें, दीप से दीप जले, हमें लाभ मिले तो दूसरे को भी तो मिले, है ना। इसीलिए कभी भी इन चीज़ों में कंजूसी नहीं करनी चाहिए। बताइए, जितना बांटा जाए उतना अच्छा लगता है। और सवा तीन महीने करें या उम्र भर इस स्तोत्र को एक बार पढ़ें, या जब तक आपकी इच्छा पूर्ण नहीं हो जाती जो भगवान से आपने मांगा है, तब तक इस स्तोत्र को प्रतिदिन एक बार करें। इस स्तोत्र को पढ़ने वाले को विचित्र प्रकार के दृश्य दिखते हैं। इस स्तोत्र के पढ़ने वाले की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, आप देख लेना। या इसी स्तोत्र के साथ साथ एक माला ओम गंग गणपतये नमः या ओम गम गणपतये नमः की अगर प्रतिदिन करते हैं, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। गणेश जी को तुलसी नहीं चढ़ती, इसलिए तुलसी की माला से जाप करते हैं तो ना करें, रुद्राक्ष की माला से जाप करें। समझ में आ गई सारी बात। गणेश चतुर्थी से इसको प्रारंभ करें या बुधवार की सुबह से प्रारंभ करें या शुक्ल पक्ष की द्वितीया से प्रारंभ करें। कुछ समझ में ना आए तो बुधवार की सुबह से, जैसे मैंने कहा, मंदिर जाएं, वो सब कुछ चढ़ा करके नमन करें और घर आकर के शुरू करें। वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि संप्रभय निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। तो आइए मंगल कामना करते हैं। इस दिव्य स्तोत्र को हम प्रतिदिन पढ़ें और हम भगवान श्री गजानन से, लंबोदर से विशेष प्रकार के आशीर्वाद प्राप्त करें। मेरी बेटियां, बच्चियां, मेरे बच्चे, मेरे दर्शक, मेरे बुजुर्ग, है ना, सभी इसको पढ़ें। मन में किसी प्रकार की कुंठा मत रखना, भगवान गजानन की कृपा से आपके समस्त कार्य सिद्ध होंगे। तो आइए दर्शकों, अब इस दिव्यतम स्तोत्र को आप सुनें और दो चार दिन कागज सामने रख लें। इस स्तोत्र की बाजार से किताब मिल जाती है, नहीं तो हमारी फेसबुक से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और सामने रख के सुनते रहें, पढ़ समझते रहें। दो चार दिन के अभ्यास से ये स्तोत्र आप बहुत अच्छे से बोलने लगोगे, बहुत अच्छे से पढ़ने लगोगे। जिन्हें कुछ नहीं आता, पढ़ना नहीं आता है, कोई बात नहीं है, इस स्तोत्र को प्रतिदिन आप सुन लिया करें। तो आइए भगवान श्री गणपति का दिव्यतम स्तोत्र स्मरण किया जाए।
ॐ श्री संकटनाशन गणेश स्तोत्रं। प्रणम्य शिरसा देवं गौरीपुत्रं विनायकं भक्तावासं स्मरे नित्यम् आयुष्कामार्थसिद्धये। प्रथमं वक्रतुण्डं च एकदन्तं द्वितीयकं तृतीयं कृष्णपिङ्गाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकं लम्बोदरं पञ्चमं च षष्ठं विकटमेव च सप्तमं विघ्नराजेन्द्रं धूम्रवर्णं तथाष्टमं नवमं भालचन्द्रं च दशमं तु विनायकम् एकादशं गणपतिं द्वादशं तु गजाननं द्वादशैतानि नामानि त्रिसन्ध्यं पठेन्नरः न च विघ्नभयं तस्य सर्वसिद्धिकरं परं। विद्यार्थी लभते विद्यां धनार्थी लभते धनं पुत्रार्थी लभते पुत्रान् मोक्षार्थी लभते गतिं। जपेत् गणपतिस्तोत्रं षड्भिर्मासे फलं लभेत् संवत्सरेण सिद्धिं च लभते नात्र संशया। अष्टेभ्यो ब्राह्मणेभ्यश्च लिखित्वा यः समर्पये तस्य विद्या भवेत् सर्वा गणेशस्य प्रसादतः। ॐ स्वस्ति श्रीः नारदपुराणे संकटनाशनं नाम गणेशस्तोत्रं श्रीगणपत्यार्पणमस्तु। हरिः ओम्।
दर्शकों, अभी आपने ये भगवान श्री गणपति का दिव्य स्तोत्र सुना। उम्मीद करता हूँ किसी न किसी को लाभ इससे ज़रूर होगा। उम्र भर करते रहना या जैसे आपकी इच्छा है वैसे करते रहना। और भगवान श्री गणपति तो प्रथम पूजनीय है ही, है ना, इसलिए उनकी पूजा में कंजूसी मत बरतना, खोले दिल से पढ़ना। किसी भी कौम का व्यक्ति, किसी भी संप्रदाय का व्यक्ति भगवान श्री गणपति का इस स्तोत्र को पढ़ सकता है, किसी तरह का कोई दोष नहीं है। आशा करता हूँ ये भगवान श्री गणपति का स्तोत्र जो जो पढ़े, जो जो सुने, उसे भगवान श्री गणपति उसके समस्त संकटों को दूर करेंगे। नमस्कार।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।